हेलो एवरिवान, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज मैं आपको ये ब्यूटिफुल लेस टैट करना बताऊंगी, बहुत इजी और सिंपल लेस है, इसको आप ड्रेस पे बोर्डर के तोर पे इस्तमाल कर सकते हैं, या फिर जूलरी के तोर पर आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं, तो एक ग्राफ से समझ लेते हैं, देखिए हर एक रिंग और हर एक चेन जो है, एट पिको एट डबल स्टिचिस का है, तो सबसे पहले ये रिंग बनाएंगे हम, और उसके बाद ये चेन, फिर ये रिंग बनाएंगे, जिसको पिछले रिंग से अटैच करेंगे, फिर दूसरे रिंग के उपजट तीसरा रिंग बनाएंगे, फिर चेन, फिर ये चोथा रिंग, जो के ये पिछले रिंग से अटैच होगा, फिर इसके उपजट एक रिंग, फिर ये पिछले रिंग से अटैच होगा, फिर इसके उपजट एक रिंग, फिर चेन, फिर ये और इस तरह ये first round हम बनाएंगे और फिर second round में ये chain बनाएंगे और जिस third ring बनाएंगे इस दो rings के अंदर ही हम इसको join करेंगे फिर ये chain फिर ये chain के ऊपर एक ring हमने attach करना है यहाँ पर फिर chain ring जो कि फिर दो rings में attach होगा तो basically second round में हमको एक chain एक ring बनाते हुई इस तरह से इस first round को cover कर देना है और फिर ये देखिए यहाँ से ये full भी बनता जाएगा और chain के ऊपर भी एक एक ring जो है attach होता जाएगा तो इसको फिर ये last वाले ring में base में हमने जोड़ देना है तो चलिए पहला ring बनाते हैं 20 नंबर का thread इस्तमाल कर रही हूँ और इसको shuttle में भर लिया है और chain work सीधा direct bowl से ही करूँगी तो पहला ring बनाते हैं 8 double stitches पिको 8 double stitches 4, 5, 6, 7, 8, 8 double stitches हो गए पिको पिको स्मॉल रखने हैं हमको फिर 8 double stitches 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो stitches को tightly पकड़के ये ring close कर देते हैं तो देखिए ये पहला ring बन गया हर एक ring इसी नापका बनेगा इसके बाद reverse work करेंगे और फिर यहाँ पे अब हम ball thread से chain बनाएंगे इस तरह से हमने fingers के पास हमने ये thread ले लिया है और यहाँ पे chain का भी वही नाप है 8 double stitches पिको 8 double stitches तो ये देखिए इस तरह से पास में हम stitches लेते जाएंगे 8 double stitches हो गए पिको पिको समाली रखेंगे फिर 8 double stitches stitches टाइट करेंगे तो ये chain हमारी बन गई stitches को अच्छे से टाइट कर लेंगे तो ये देखिए chain बन गई अब reverse work करेंगे और यहाँ पे अब दूसरा ring बनाएंगे 8 double stitches लेंगे और इसको पहले ring के पिको से attach करेंगे ये देखिए ये पिको small है तो crochet hook की इस्तमाल करना पड़ेगा इस तरह crochet hook की मदद से आप ये loop वला thread इसमें ले ले लें और फिर 8 double stitches 1 2 3 4 5 6 7 8 तो ये ring close कर देते हैं तो ये देखिए इस तरह से हमने ring join कर लिए तो दो ring बन गए अब देखिए आगे ये हमने दो ring बनाए हैं पहले ring के बाद chain फिर ये दूसरा ring अब इसके बाद reverse work करके इसके opposite वाला ring बनाना है तो reverse work करना पड़ेगा तीसरा ring बनाते हैं तो ये देखिए इसको इस तरह से reverse करेंगे और अभी ये जो shuttle वाला thread है ना right hand पे है तो इसको left hand पे ले जाने के लिए यहाँ पे हमको एक note लगानी पड़ेगी क्योंकि single shuttle से work कर रहे हैं तो opposite रंग बनाने के लिए इस shuttle को left hand पे ले जाना ज़रूरी है तो ये देखिए ball thread नीचे है shuttle वाला thread जो है left को आ गया अब shuttle thread से हम एक ring बनाते हैं सेम मेजर्मेंट का 8 double stitches पिको 8 double stitches एक डबल स्टिचेज लेंगे पिको और एक डबल स्टिचेज लेके ये रिंग क्लोज कर देंगे तो देखिए ये रिंग क्लोज हो गया अब reverse करेंगे और ये इस तरह से इस तरफ भी chain बनाएंगे तो इस तरह से ये S बन जाएगा chain का तो यहाँ पे chain का नाप वही रहेगा 8 double stitches पिको 8 double stitches तो बिल्कुल पास में stitches लेने हैं तो ये chain बना कर फिर आपको दिखाती तो देखिए ये chain बना ली अब इसके बाद हमको reverse वर्क करना है और यहाँ पर एक दूसरा रिंग बनाएंगे तो हर एक रिंग का measurement सेम है 8 double stitches लेते हैं पहले और अब इसको यहाँ पिछले रिंग के पिको से अटैच कर देना है इसके बाद फिर 8 double stitches लेंगे और यह रिंग क्लोज कर देते हैं अब reverse करेंगे अभी यहाँ इसके opposite एक और रिंग बनाना है तो second ring जब हम join करते हैं तो उसके फिर बाद में opposite ring बनाना होता है लेकिन उससे पहले यह shuttle को left hand में लाने के लिए हम यहाँ पे note लगानी है क्योंकि single shuttle से work कर रहे हैं तो opposite work जो है इसी को हम note लगाके यहाँ पे बनाएंगे ring तो यह देखिए ring बना दिया same nap का अब इसके बाद reverse work करके फिर यह देखिए यहाँ पे chain बनाएंगे और इसी तरह से slice को हम continue करते जाएंगे तो इसकी थोड़ी से length बना के मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए इतनी से length मैंने बना ली है तो आप जितनी length बनाना चाहें उतनी यह बना के फिर यह आपका first round हो जाएगा अब इसके आगे देखिए यह हमने यह इतनी length बना ली इसके बाद हमने chain बनानी है और फिर यह इस तरह से एक एक ring इस lace में attach करते जाना है तो यह chain बनाते हैं तो reverse work करके हमको same नाप की chain बनानी है तो यह देखिए chain बना ली 8 double stitches भी को 8 double stitches लेके अब फिर reverse करेंगे और अभी यहां यहां ring attach करना है दो rings के pico से हमको यह third ring भी attach करना है तो 8 double stitches लेते हैं पहले बिल्कुल पास में stitch लेंगे तो 8 double stitches ले लिए अब यह two rings के pico में ही यह देखिए यहां पर हम यह जो बॉल थ्रेड हैंड वाला लूप है इसी में से pico को निकाल के और इसमें attach कर देंगे और अभी आगे और 8 double stitches ले ले लेते हैं और यह ring close कर देंगे तो यह देखिए यह ring close कर देते हैं इस तरह से तो यह second round simple है एक chain एक ring एक chain बनाते हुए अभी reverse work करके फिर हम chain बना लेते हैं तो यह देखिए chain बना ली अब फिर reverse work करके फिर अगला ring जो है यहाँ chain पे attach होगा तो यह देखिए यह attach कर दिया इससे अगला ring यह दो rings में attach होगा और इस तरह से यह हमने पूरी row इस तरह बना ली अब आगे एक chain हम बनाएंगे दूसरी तरफ जाने के लिए तो reverse करके यहाँ पे chain बनाते हैं तो इस chain को हमने यह first वाले ring के base में attach करना है यहाँ पे तो जब इसको हम थोड़ा सा खोलेंगे तो space मिल जाएगी तो दिखिए इस तरह से अगर space ना मिले तो stitches को थोड़ा सा आप lose कर लेना इस तरह के से तो यहाँ पे यह देखिए यह space मिल जाती है और इसी में आप shuttle वाले thread को खींच के उसी के loop में से shuttle pass करके यह lock लगा लेना क्योंकि इस chain के बाद reverse work नहीं करना तो यह chain से ही हमने continue करना है तो same इसी तरह पीछे chain बनाई इसी को आगे continue करना है तो same ना आपकी एक और chain बनाते हैं 8 double stitches पिको 8 double stitches तो यह chain बना ली हमने अब reverse करेंगे और यहाँ पर रिंग बनाएंगे दो rings के अंदर join करेंगे इस row में भी ऐसे ही join करेंगे एक ring यहाँ एक chain पर फिर एक rings में एक chain पर तो यह देखिए यह मैंने complete कर लिया अभी यहाँ पर आगे एक और last वाली chain बनानी है तो reverse work मैंने कर लिया हुआ है अभी यहाँ फिर same chain बना लेते हैं तो chain यहाँ पर बना ली मैंने threads भी cut कर लिये क्योंकि last वाली chain थी तो अभी जो stitches के अंदर से thread ढारा है इसको यह ring के base मे हमने इस तरह से खींच लेना है और यहाँ पर note लगा देंगे बाकी यह threads हम छिपा देंगे stitches में तो देखिए कितनी beautiful यह हमारी lace बन जाती है तो I hope आपको अच्छे से यह lace समझ में आ गई है बहुत simple थी तो इस तरह से आप beautiful border beautiful jewelry बना सकते हैं तो आप बना के फिर comment करना थैंक यू for watching